हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि इस समय अप्रेंटिसशिप की ज़्यादा वैकेंसी आ रही और वैकेंसी को आप यहां पर भूल जाइए, क्योंकि अब यहां पर जो छात्र अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं उनके लिए रोजगार मेला भी यहां पर प्रोवाइड किया जा रहा है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं डीजीटी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर एक रोजगार मेले का आयोजन करने की नोटिस जारी की गई और यहाँ पर आप कैसे पता कर पाएंगे कि कहाँ पर रोजगार मेला लगने वाला है और कैसे आप इसमें भाग ले पाएंगे, सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से। तो आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। जिसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर साफ तौर पे लिखा गया apprenticeship mela ऑन, जो कि 13 जून 2022 को ये apprenticeship mela लगने वाला है। अब कैसे यहाँ पर आप पता कर पाएंगे कि कहाँ पर लगने वाला है, तो देखिए ये जो apprenticeship mela है ये पूरे भारत में लगने वाला है और आप चाहें तो जहाँ पर आप रहने वाले हैं वहाँ पे जो भी नोडल कॉलेज है, जो भी गवर्नमेंट कॉलेज है वहाँ पर लगने वाला है। तो आप कैसे पता कर पाएंगे, क्योंकि कुछ इसमें ऐसे भी यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज के नाम दिए गए जहाँ पर रोजगार मेला नहीं लगने वाला है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये भारत का नक्शा है। इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि यहाँ पर जो छात्र उत्तर प्रदेश के हैं तो ये इस पट्टी पे क्लिक करेंगे और राजस्थान का जो यहाँ पर घेरा बनाया गया ये राजस्थान का छात्र जो होंगे इस पे क्लिक करेंगे। तो जो आपका यहाँ पर राज्य है आप यहाँ पर राज्य देख लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको एग्जाम्पल के तौर पे उत्तर प्रदेश का दिखा देता हूँ, तो ये हम यहाँ पर हरा पट्टी पे क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए एक नया पेज ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर कैसे पता करेंगे कि हमारा जो रोजगार मेला है कहाँ पर लगने वाला है, तो देखिए जैसे आप यहाँ पर नीचे आ जाएंगे तो 13 जून को जहाँ पर रोजगार मेला लगने वाला है उन सारे ज़िलों का यहाँ पर नाम आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर टोटल 29 ज़िला दिखाए जा रहे हैं। तो आपको जिस ज़िला में जाना है, ठीक है, आप यहाँ पर उस ज़िले का यहाँ पर नाम को आगे यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर हम आगरा का यहाँ पर मान लेते हैं, तो अब जैसे हम आगरा पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जो कि यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट नेम आगरा में जहाँ पर यहाँ पर लगने वाला है रोजगार मेला, उसका लोकेशन आपको देखने को मिल जाता है। नोडल गवर्नमेंट आईटीआई जो कि बलेकेश्वर रोड आगरा में ये पड़ता है और यहाँ पर इसका लोकेशन भी दिया गया है, साथ साथ पिन कोड भी दिया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर जाना चाहे तो जा सकते हैं। नीचे आ जाएंगे तो आपको यहाँ पर कुछ इसका नंबर भी देखने को मिलता है। जो छात्र इसके बारे में जानकारी देना चाहते हैं वो जानकारी ले सकते हैं इन फ़ोन नंबरों पे क्लिक करके, या ईमेल आईडी के माध्यम से जानकारी लेना चाहते हैं तो यहाँ से भी ले सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर देखिए एक बात यहाँ पर नोटिस नहीं किया गया है कि जो छात्र आईटीआई के हैं वो जा सकते हैं या 10वीं पास के छात्र हैं वो जा सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा जो अप्रेंटिसशिप आपका होता है वो 10वीं पर भी होता है और आपका बारहवीं पर भी होता है और आपका आईटीआई भी होता है और डिग्री डिप्लोमा पर भी होता है। तो इसमें कोई भी ये नहीं कहा गया कि आपके पास टेक्निकल क्वालिफिकेशन है या दसवीं पास है तो ही आप इसमें भाग ले सकते हैं। आपके पास जो भी यहाँ पर क्वालिफिकेशन है आप इसको ले जाइए और वहाँ पे आप भाग ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा, आपको इसमें जाने से पहले आपको एक कार्य करना पड़ेगा। आपको अप्रेंटिसशिप की ऑफिशियल जो वेबसाइट है जिसका आपको वहाँ पे registration करना अनिवार्य है, जिससे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो मैं आपको ये जानकारी दे रहा हूँ ये डीजीटी की ऑफिशियल वेबसाइट है और अप्रेंटिसशिप में वही छात्र भाग ले पाएंगे जो छात्र अप्रेंटिसशिप की ऑफिशियल वेबसाइट पे registration किए हैं। तो आप रोजगार मेला हुआ या अप्रेंटिसशिप का कोई भी फॉर्म हुआ, आप भरते समय आपको अप्रेंटिसशिप की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको registration करना अनिवार्य है। यदि आपको जानकारी नहीं है कि मोबाइल के द्वारा registration कैसे किया जाता है तो उसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। आप उस पर क्लिक करके आसानी से देख सकते हैं कि मोबाइल के द्वारा registration कैसे किया जाता है और आप आसानी से स्टेप बाय स्टेप कर पाएंगे। उम्मीद है साथियों आपको जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।